सभी का स्वागत। आज हम योगासन का सत्र विश्व शांति प्रार्थना से करेंगे। ओम।
ॐ नमो जीयाद्या वेद प्रतिपाद्या। जय जय स्वसंवेद्या। आत्मरूपा। देवा तूचि गणेशु। सकलार्थमतिप्रकाशु। म्हणे निवृत्तिदासू अवधारि जोजी। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः। गुरुः साक्षात् परब्रह्मा। तस्मै श्रीगुरवे नमः। ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते। पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। हरि ॐ ईशावास्यमिदं सर्वं यत्किञ्च जगत्यां जगत्। तेन त्यक्तेन भुञ्जीथाः मा गृध कस्य स्विद्धनम्। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्।
सर्वेऽपि सुखिनः सन्तु। सर्वे सन्तु निरामयाः। सर्वे भद्राणि पश्यन्तु। मा कश्चित् दुःखमाप्नुयात्। द्यौः शान्तिः अन्तरिक्षशान्तिः पृथिवी शान्तिः आपः शान्तिः औषधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिः विश्वेदेवा शान्तिः ब्रह्म शान्तिः सर्वशान्तिः शान्तिरेव शान्तिः सा मा शान्तिरेधि। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः।
ओम। मैं हेमंत पंचाल, योगा ट्रेनर।
ओम मैं उज्ज्वला मोहोळकर योगा ट्रेनर।
ओम मैं तृप्ति डिम्बर योगा ट्रेनर।
आज World Peace University MIT से योग और प्राणायाम का निरंतर 25 साल से जो कार्यक्रम हो रहा है, कुछ पूरे विश्व के अंदर जो महामारी चल रही है कोरोना की, उसके हिसाब से हम ये जो कार्यक्रम है ऑनलाइन ले रहे हैं। तो सभी को मेरी विनती है कि कुछ गाइडेंस के हिसाब से अपने घर पे ही करें और अपने आसन और हम जो कहे इस तरह से फॉलो करें। ओम। शुरू करते हैं प्रार्थना से। बैठ जाएंगे। तीन बार ओमकार का उच्चारण करते हैं। ओ ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ त्र्यम्बकै यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमेव बन्धनात् मृत्योर्मुक्षीमामृतात्। ॐ सहनावतु सहनो भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर्मामृतं गमय। ॐ शांति शांति शांति। ओम। सभी खड़े हो जाएंगे और पहले जो हमें बारह आसन सिखाए गए हैं वो सभी को करने हैं। एक ऊर्जावान व्यक्ति को ये बारह आसन से अपने पूरे बॉडी को सशक्त और बलवान बनाने वाला है योगिंग जॉगिंग प्राणायाम। शुरू करते हैं हमारे इंस्ट्रक्शन। दौड़ासन शुरू करेंगे। पूरे अपने बॉडी को एनर्जेटिक बनाने वाले ये जो बारह आसन है तो उससे पूरे शरीर की ऊर्जा अपने ब्रीदिंग करने से जितने भी जॉइंट्स है वो सशक्त और बलवान हो जाते हैं। विश्राम। अभी अगला आसन करते हैं स्ट्रेचिंग का। जो हाथ ऊपर लेते हैं वही पैर को ऊपर दौड़ते हुए करेंगे। शुरू करते हैं गतिपूर्वक, करा गतिपूर्वक, वेरी गुड। इसी तरह से प्रत्येक निरोगी व्यक्ति को इसी तरह से अपने शरीर को वार्म अप कर लेना है। दिन में एक बार कोई भी आसन करते हुए पसीना आना बहुत जरूरी है। करो जोर से। विश्राम। अभी दोनों हाथों को कमर पे रखते हुए राइट पैर को ऊपर उठाते, सांस छोड़ते वक्त। अभी लेफ्ट पैर दो दो तीन तीन बार करेंगे, धीरे धीरे। अभी दौड़ दौड़ते हुए तेजी गतिपूर्वक, इससे पूरे शरीर का ब्लड सर्कुलेशन स्ट्रांग हो जाता है।
विश्राम। अभी करेंगे अर्ध बैठक। दोनों हाथ कमर पे, कमर पे, और पांच बार धीरे से करेंगे अर्ध बैठक। शुरू करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पांच। विश्राम। अभी दोनों पैरों में अंतर ले लेंगे ढाई से तीन फुट का। हनुमान बैठक करेंगे, दोनों हाथ सामने। एक बार राइट साइड झुकेंगे, एक बार लेफ्ट साइड। अपने सामर्थ्य के हिसाब से ही करना है, अतिशयोक्ति नहीं करना है, क्योंकि इसमें क्रैम्प भी आ सकते हैं जो नए करने वाले हैं, तो उसको एकदम सावधानी पूर्वक करना है। शुरू करेंगे, एक बार राइट, एक बार लेफ्ट, राइट और लेफ्ट, राइट, लेफ्ट। इसमें क्या होता है कि अपने पूरे पैर के जो मसल्स है विश्राम करेंगे, जितने भी उसके पैर के मसल्स की ताकत बढ़ती है। हनुमान बैठक का दूसरा प्रकार। अभी लेफ्ट पैर को अंतर लेके हुए दोनों हाथ कमर पे, लेफ्ट साइड झुकेंगे और पूरा पिछले का पीछे का पैर एकदम सीधा रखेंगे, घुटने ऐसे सीधे रहेंगे और दृष्टि आकाश की ओर सीधे हो जाएंगे। यही क्रिया विरुद्ध बाजू करेंगे। राइट पैर पे बैठना है मोड़ के और लेफ्ट पैर एकदम सीधा, स्ट्रेचिंग और दृष्टि आसमान की ओर। वर्ती धीरे से विश्राम। यही अभी दो दो बार और करेंगे। एक, लेफ्ट पैर पे दृष्टि आसमान की ओर, सीधे हो जाएंगे। विरुद्ध बाजू, राइट, दृष्टि आसमान की ओर, विश्राम। विरुद्ध बाजू, राइट पैर पे पूरी तरह से स्ट्रेचिंग होना चाहिए, पूरे बॉडी को लचीला बनाना है। धीरे से विश्राम। विरुद्ध बाजू, अपने स्पाइनल को मजबूत और सशक्त बनाने वाला है आसन। धीरे से विश्राम। अभी करेंगे, दोनों पैर मिला लेने हैं। पाद हस्तासन, दोनों पैर मिलाते हुए इसके अंदर सांस लेते वक्त दोनों हाथ पीछे जाएंगे अपने सामर्थ्य के हिसाब से, बिल्कुल उसमें अतिशयोक्ति नहीं, जिसको चक्कर आते हो उसे अपने सामर्थ्य को पहचान के ही करना है। शुरू करेंगे पाद हस्तासन। सांस लेते वक्त दोनों हाथ पीछे, इस तरह से सांस छोड़ते वक्त दोनों हाथ नीचे धीरे से। सांस लो, पूरे शरीर को बैकवर्ड बेंडिंग। सांस छोड़ते वक्त फॉरवर्ड बेंडिंग धीरे से। और एक बार करेंगे, सांस लो, बैकवर्ड बेंडिंग, सांस छोड़ते वक्त फॉरवर्ड बेंडिंग। इसमें घुटने एकदम सीधे रहेंगे, दोनों विश्राम, दोनों हाथ पार्श्व भागों से नीचे। अभी करेंगे पूरी तरह से, दोनों पैरों के अंदर फासला ले लेते हैं। हाँ, इस तरह से, थोड़ा सा, ज्यादा नहीं, दो फुट का ही। दोनों हाथ सामने की ओर, छाती के समांतर, हाँ इस तरह से रखेंगे। दोनों हाथ खोलते वक्त सांस लेना है, ऊर ताड़ासन। सांस लेते वक्त दोनों हाथों को खोल लिए, वेरी गुड। सांस छोड़ते वक्त दोनों हाथ सामने, इसमें ऊपर की ओर नहीं ले जाने हैं। गलत कैसे होता है वो भी दिखा देता हूं, वर्ती के एकदम, हाँ ये गलत है, ऐसे नहीं करना है। पूरी तरह से बाजू से खोलने हैं दोनों हाथों को। शुरू करेंगे, तीन बार करेंगे। सांस लो, पीछे की ओर जाना है, सांस छोड़ते वक्त आगे। दूसरी बार सांस लो, वेरी गुड, सांस छोड़ो, सांस लो, वेरी गुड, सांस छोड़ना है, विश्राम। अभी करेंगे त्रिकोणासन। इस आसन के अंदर दोनों पैरों में ढाई से तीन फुट का फासला ले लेना है। राइट हाथ ऊपर लेते हैं, कान के लगाते हुए, और आगे की ओर नहीं झुकना है। गलत भी दिखा देता हूं, कोई कोई ऐसे करते हैं, आगे की ओर झुक, हाँ ये गलत आसन है, ऐसे नहीं करना है। सीधे हो जाएंगे। अभी राइट पोजीशन से करेंगे पूरी तरह से। लेफ्ट साइड झुकना है, बाजू से झुकना है, पूरी तरह से यहां स्ट्रेच होना चाहिए इस तरह से। वेरी गुड। उसी स्थिति में थोड़ी देर रुकेंगे, सांस छोड़ते वक्त सीधे हो जाएंगे, विश्राम। अभी लेफ्ट हाथ ऊपर लेना है, राइट साइड झुकना है, पूरी तरह से कमर के साइड में खिंचाव आना चाहिए, स्ट्रेच करके, विश्राम। धीरे से, बिल्कुल झटका नहीं लगाना है। अभी यही क्रिया थोड़ी गति से करेंगे, तीन बार लेफ्ट साइड, तीन बार राइट साइड। शुरू करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, ये छह, विश्राम, रिलैक्स। अगर कोई नया करता है तो उसको पैर में क्रैम्प आता है तो उसके लिए थोड़ा पैर झटक लेना है। दाखो जरा, झटकुन दाखून दे, हाँ ऐसा, इस तरह से झटक लेने से क्या होगा, क्रैम्प नहीं आएगा। अभी दोनों पैरों में अंतर ले लो, कोणासन करेंगे दो से ढाई फुट का। दोनों हाथ कंधों के समांतर ले जाएंगे इस तरह से, पूरी तरह से सीधे होने चाहिए, ऐसे टेढ़े मेढ़े नहीं। हम्म। तो इस तरह से पूरे सीधे, राइट हाथ से लेफ्ट पैर का पंजा पकड़ेंगे और लेफ्ट हाथ ऊपर, लेफ्ट हाथ ऊपर है, उस, उस तरफ दिखना है, पूरा स्ट्रेचिंग होना चाहिए। उसी स्थिति में थोड़ी देर रुकेंगे, सीधे हो जाएंगे, रिलैक्स। अभी राइट हाथ से लेफ्ट पैर का पंजा पकड़ेंगे, विरुद्ध बाजू, यही क्रिया। देखो ऊपर आसमान की ओर, अपना हाथ एकदम सीधा होना चाहिए, कोहनियां सीधी, फिर से सीधे हो जाएंगे, कोणासन। यही क्रिया भी गतिपूर्वक करते हैं, एक बार लेफ्ट हाथ, एक बार राइट हाथ। एक सीधा, दो सीधा, तीन सीधा, चार सीधा, पांच सीधा, छह सीधा। विश्राम करेंगे, दोनों हाथ नीचे, दोनों पैर भी मिला लेने हैं। अभी करते हैं पीटी, हाथ बाजू में, पैर बाजू में। पहले दो बार धीरे से करते हैं पीटी पीटी। जंप लगाते हुए हाथ बाजू में, पैर बाजू में। एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार। अभी गतिपूर्वक करेंगे, फास्ट। एक दो, एक दो, एक दो, एक दो, एक दो, एक दो, एक दो। विश्राम, रिलैक्स। अभी पूरे शरीर को ट्विस्टिंग करते हैं, अपने मेरुदंड को भी सेटिंग करने वाला, अपने वर्टिब्रा बहुत रोज झटके लगने से अपने वर्टिब्रा वीक हो जाते हैं, तो सेटिंग करने वाला है, ट्विस्टिंग शुरू करते हैं। पैर एक दिशा में और दोनों हाथ विरुद्ध बाजू में शुरू करते हैं गतिपूर्वक ट्विस्टिंग। इससे पूरा अपना मेरुदंड एकदम पोजीशन में आ जाता है। जो टू व्हीलर ज्यादा चलाते हैं इसे रोज करना है। धीरे से विश्राम, रिलैक्स। इस तरह से बारह आसन हमें रोज करने हैं। अभी करेंगे सूर्य नमस्कार। सूर्य नमस्कार के बारह पोजीशन के अंदर अपने एक एक आसन के हिसाब से मैं बताऊंगा। पहले दो आप देख के जान लो कि कैसे करना है। सूर्य नमस्कार की स्थिति, बारह अंकों में पहला आसन करेंगे प्रणाम आसन। फिर सांस लेते वक्त ऊर्ध्व हस्तासन, अपने सामर्थ्य के हिसाब से पीछे चले जाओ। जो नए करते हो ऐसे करने से चक्कर भी आ सकता है, तो अपने सामर्थ्य को पहचानना है। सांस छोड़ते वक्त नीचे पाद हस्तासन, घुटने सीधे, घुटने मोड़ने नहीं। एक बार अपनी गर्दन घुटनों के पास नहीं लगेगी तो चलेगा, अपने सामर्थ्य के हिसाब से ही करना है। तीन, लेफ्ट पैर को पीछे लेना है, कमर ढीली छोड़ते हुए दृष्टि आकाश की ओर। चार, राइट पैर को भी पीछे, पूरा पैर की एड़िया जमीन को लगी हुई। पांच, घुटने, छाती, चीन जमीन को लगाओ, कमर को उठानी है। छह, भुजंगासन, पूरा कमर को ढीला छोड़ते हुए आसमान की ओर, दृष्टि आसमान की ओर रखेंगे इस तरह से, पूरा इस तरह से स्ट्रेच होना चाहिए, तो पूरे अपने मेरुदंड को अच्छा व्यायाम मिलेगा। सात, पर्वतासन, पूरी तरह से अपनी एड़िया पूरी जमीन को लगी हुई। आठ, लेफ्ट पैर आगे, कमर ढीली छोड़ते हुए दृष्टि आकाश की ओर। दस, राइट पैर भी आगे, अपनी गर्दन घुटनों के पास लाने का प्रयास करेंगे। ग्यारह, दोनों हाथ पीछे, ऊर्ध्व हस्तासन, जितना अपना हो सके, अतिशयोक्ति ना करे। बारह, प्रणामासन। ये इस तरह से एक सूर्य नमस्कार हुआ। अभी हम तीन सूर्य नमस्कार करेंगे। प्रत्येक निरोगी व्यक्ति को कम से कम बारह सूर्य नमस्कार अवश्य करना है। अभी मैं एक एक सूर्य नमस्कार के पोस्चर्स का नाम बताऊंगा। प्रणामासन, ऊर्ध्व हस्तासन, पाद हस्तासन, दक्षिण अश्व संचालनासन, पर्वतासन, साष्टांगासन, भुजंगासन, पर्वतासन, वाम अश्व संचालनासन, पादहस्तासन, ऊर्ध्व हस्तासन, प्रणामासन। अभी सूर्य नमस्कार के बारह नामों के साथ मैं बताऊंगा। ओम मित्राय नमः, ओम रवये नमः, ओम सूर्याय नमः, ओम भान्वे नमः, ओम खगाय नमः, ओम पूष्णे नमः, ओम हिरण्यगर्भाय नमः, ओम मरीचये नमः, ओम आदित्याय नमः, ओम सवित्रे नमः, ओम अर्काय नमः, ओम भास्कराय नमः। इस तरह से भी पूरे सूर्य नमस्कार, बारह सूर्य नमस्कार के नाम ले लिए हैं। प्रत्येक निरोगी व्यक्ति को बारह सूर्य नमस्कार अवश्य करना है। अभी करेंगे प्राणायाम। कोई भी एक आसन में बैठ जाएंगे। प्राणायाम करने से अपने आंतरिक अवयवों को सशक्त और बलवान बनाने वाला ये अपने को प्राणायाम से फायदे मिलते हैं। और हमने जो अभी आसन की है उससे अपना हार्डवेयर अच्छा रहता है। जितने भी जॉइंट्स है उसे अच्छा रखने के लिए हमें आसन करने पड़ेंगे। और अपने जो सॉफ्टवेयर है, पेंक्रियाज, लीवर, किडनी, अपने हृदय, लंग्स, ब्रेन, उसको अच्छा रखना है तो हमें प्राणायाम अवश्य करना है। ये अपनी जीवन पद्धति बना लेनी है। तो हम सबसे पहले शुरुआत करेंगे भस्त्रिका प्राणायाम। रेस्पिरेटरी सिस्टम जिसका स्ट्रांग होता है, रोग प्रतिकार शक्ति उतनी ही प्रबल होती है। तो हम शुरू करेंगे। मेरुदंड सीधा रखना है, प्राणायाम का पहला नियम। गर्दन सीधी, दोनों हाथ ध्यान मुद्रा में रखेंगे। लंबा गहरा सांस लेना है, लंबा गहरा छोड़ना है, कहीं पर भी रुकना नहीं है। जितना समय सांसों को लेने में लगाना है उतना ही समय सांसों को बाहर छोड़ने में भी लगाना है। कहीं पर भी रुकना नहीं है, रोक के रखना नहीं है। भस्त्रिका प्राणायाम में अपने रेस्पिरेटरी सिस्टम स्ट्रांग हो जाती है। 24 घंटे जो हम सांस लेते हैं, अपने लंग्स का इस्तेमाल हम सिर्फ 15% ही करते हैं, 15 टू 20%। जब हम पर्पजली लंबा गहरा सांस लेते हैं तो 95 टू 100% लंग्स एक्सपांड होता है। तो पूरी तरह से, और जिस तरह से फुग्गे में से हवा निकल जाती है उस तरह से संकुचित भी होता है। तो हमें अपने लंग्स सशक्त और बलवान बनाने के लिए प्रत्येक निरोगी व्यक्ति को कम से कम 5 मिनट अवश्य करना है भस्त्रिका प्राणायाम।
और प्राणायाम करते वक्त अपने चेहरे के ऊपर एकदम प्रसन्न मुद्रा रखनी है। नकारात्मक विचार मन में आने नहीं देने हैं। पॉजिटिविटी। सांस छोड़ने के बाद रुक जाएंगे, विश्राम करेंगे। अभी करना है दूसरा प्राणायाम। कपालभाति प्राणायाम में पूरी तरह से अपने सांसों को पूरा कॉन्सेंट्रेट करना है, सांसों को बाहर छोड़ने में। सांस लेने की जो प्रक्रिया है उस पर बिल्कुल लक्ष्य नहीं देना है, वो खुद ब खुद लिया जाता है। कोई भी प्राणायाम तीन गति से होता है, सामान्य गति, मध्यम गति और तीव्र गति। सामान्य गति से जो भी कोई नया करता हो, एक सेकंड में एक स्ट्रोक ना लगे तो उसे दो सेकंड में भी एक स्ट्रोक लगाए। नया सीखने वाला, कपालभाति प्राणायाम करने वाला बीच-बीच में रुक के भी कर सकता है। <clears throat> अगर हमें दम लग जाता है क्योंकि कभी किया ही नहीं है, तो कपालभाति करने वाले को बीच-बीच में रुकना है। दस सेकंड, दस बार स्ट्रोक मार लिया तो फिर बाद में दूसरे जो करेंगे उसमें और पंद्रह से पंद्रह बार मैं कैसे स्ट्रोक मारता हूं उस पर ध्यान देना है। और ऐसे करते करते निरंतर पांच मिनट कैसे करे उसका अभ्यास करना है। तो शुरू करते हैं कपालभाति प्राणायाम। हमारे इंस्ट्रक्टर दिखा रहे हैं, पूरी तरह से सांसों को बाहर छोड़ रहे हैं, कंधे बिल्कुल नहीं हिल रहे हैं। इस तरह से अपने को करना है। रीढ़ की हड्डी सीधी रहेगी, गर्दन सीधी, और पूरी तरह से उनका कंसंट्रेशन है सांसों को बाहर छोड़ने के अंदर। तो हमें कपालभाति प्राणायाम पूरी तरह से सांसों को सिर्फ बाहर छोड़ने में, और कपालभाति प्राणायाम से अपने पेट के आंतरिक अवयवों को, पेंक्रियाज है, लीवर है, किडनी, इंटेस्टाइन, गोल्ड ब्लेडर, उसको पूरी तरह से अपना पाचन तंत्र सशक्त और बलवान बनाने वाला प्राणायाम है। प्रत्येक निरोगी व्यक्ति को इस पे बहुत बड़ा रिसर्च हुआ है पतंजलि योगपीठ में कि निरोगी व्यक्ति को क्या-क्या करना है। जो ह्यूमन ट्रायल लिया हुआ है, चालीस साल के आदमी को लिया है, एक चालीस आदमी के आदमी को, दोनों आदमी को लिए है, एक को करवाया और एक को नहीं करवाया, तो उसका जिसको करवाया उसकी एनर्जी लेवल, उसका पाचन तंत्र, उसका मेटाबॉलिज्म, कफ पित्त और वायु पे पूरी तरह से बैलेंस हो गया। तो कपालभाति प्राणायाम अपना डाइजेशन सिस्टम तो अच्छा करता ही है, फेफड़े पूरी तरह से, इसको प्राणायाम का राजा कहा गया है। तो प्रत्येक निरोगी व्यक्ति को, जिनकी उम्र छोटी है, उन्हें 10 मिनट और 40 के ऊपर जो गए उन्हें 15 मिनट अवश्य करना है। कपालभाति प्राणायाम को प्राणायाम का राजा कहा गया है। वर्ल्ड में कहां पर भी हो, विश्व के कोई भी कोने में, प्राणायाम नहीं भूलना है। सामान्य गति, मध्यम गति और तीव्र गति से हो सकता है, लेकिन तीव्र गति वही करे जो इसका शरीर बलवान हो। उच्च रक्तचाप, सर्वाइकल, बैक पेन, उसको कभी नहीं करना है तीव्र गति से। सामान्य गति से अच्छी तरह से सीख लेने के बाद ही अपने आप को अपडेट करते रहना है। निरंतरता ही अभ्यास है। मेथड, टाइमिंग, कंसंट्रेशन और कंटिन्यूटी, ये चार होगी तो परफेक्शन धीरे धीरे आने लगेगा। निरंतर करने से अपने डिफॉर्मेशन और करते करते हमें अपने आप से ही कंपटीशन करनी है, सेल्फ कंपटीशन, सेल्फ लाइजेशन और सेल्फ मोटिवेशन। देखा देखी नहीं करनी है। हमारा जो सामर्थ्य हो धीरे धीरे बढ़ेगा। एक सेकंड में एक स्ट्रोक, एक मिनट में 60 और पांच मिनट में 300 स्ट्रोक, ये सामान्य गति है। प्रत्येक निरोगी व्यक्ति को पांच मिनट अवश्य कर लेने से हम ऊर्ध्ववेता बनेंगे। विश्राम करेंगे, रिलैक्स। अभी थोड़ा सूक्ष्म व्यायाम कर लेते हैं। दोनों पैरों को सामने की ओर खोल देते हैं। दंडासन में दोनों हाथ, हाँ, अपनी हथेली आगे की ओर, पे हाथों की उंगलियां पीछे की ओर रख देंगे। उंगलियों का व्यायाम करते हैं। पांचों उंगलियों को सांसों के साथ मोड़ना है, खोल देना है पूरी तरह से। पांचों उंगलियों को खोलेंगे, बंद करेंगे, हाँ, ऐसे कम से कम पांच या दस बार करेंगे तो पूरी तरह से सूक्ष्म व्यायाम है। अपने उंगलियों में भी जितने भी वेंस जाती है तो उसको एक्टिव करने के लिए सूक्ष्म व्यायाम बहुत जरूरी है। उंगलियों का व्यायाम हो जाने के बाद पूरे पंजे को आगे की ओर स्ट्रेच करके रखेंगे पूरा। उसी वक्त अपनी पिंडी, घुटने, जंगाए पूरी तरह से खिंचाव आना चाहिए। अपनी पैर की मांसपेशियों को ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा तो कोई रोग नहीं होगा, नहीं तो ज़्यादातर वेरिकोज वेंस इसका प्रॉब्लम ज़्यादा हो जाता है, ज़्यादा खड़े रहने वाले को, वजन उठाने वाले को। तो पूरी तरह से स्ट्रेच करेंगे। यही क्रिया पीछे की ओर, दोनों पंजे अभी शरीर की तरफ ले लेते हैं। इसमें भी पिंडी, घुटने, जंगाए को पूरी तरह से स्ट्रेच होने दो। इसी तरह से खींच के थोड़ी देर बीस सेकंड रखना है। अभी गतिपूर्वक करेंगे।
आगे पीछे, सांसों के साथ, आगे पीछे, आगे पीछे, आगे पीछे। अभी दोनों पंजों को गोलाकार घुमाना है, इतना गोलाकार कि अपनी जो लास्ट फिंगर है वो जमीन को टच हो जाए, उतना बढ़िया गोलाकार घुमाना है। शुरू करेंगे। एक, बड़ा शून्य बनाओ, दो, तीन, चार, पांच। विरुद्ध बाजू यही क्रिया करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पांच। अभी दोनों पैरों को अंतर ले लेते हैं, फासला दो फुट का। अपने पंजों को अंदर बाहर पूरी तरह से अंदर बाहर घुमाना है। सांस लेते वक्त बाहर, सांस छोड़ते वक्त अंदर, बाहर अंदर। ऐसे पांच बार करेंगे। बाहर अंदर, बाहर अंदर, बाहर अंदर। विश्राम। अभी दोनों पैरों को मिला लेते हैं और जमीन पे एड़ियों को रगड़ेंगे। उसी वक्त अपनी पिंडी भी जमीन पे ठोकनी है। शुरू करेंगे तीन बार। एक, दो, तीन, चार और ये पांच। इससे क्या होगा कि अपनी जो पिंडियां है उसमें लचीलापन बढ़ जाएगा, उसकी स्ट्रेंथ बढ़नी चाहिए। अभी करेंगे चक्की आसन। दोनों हाथों को मिला लो। पूरी तरह से अपने पूरे शरीर लचीला बनाना है तो चक्की आसन को कोनिया सीधी रखते हुए जितना दोनों हाथ आगे जाते हैं शुरू करेंगे। जाने दो आगे, पीछे भी जाते वक्त कोनिया एकदम देखो सीधी है। पांच बार करेंगे क्लॉकवाइज। पूरी तरह से सांस छोड़ते वक्त पीछे, सांस लेते वक्त आगे। दो, करो, तीन, वेरी गुड, चार, पांच, विश्राम। अभी यही क्रिया विरुद्ध बाजू, क्लॉकवाइज हो गया, अभी एंटी क्लॉकवाइज शुरू करेंगे। विरुद्ध बाजू, एक, दो, तीन, चार, पांच, विश्राम, रिलैक्स। अभी दोनों थोड़ा रिलैक्स करते हैं, दोनों पैर को थोड़ा हिला लो।
अभी दोनों पैरों में थोड़ा अंतर ले लेते हैं। अपने कंधों को सशक्त और बलवान बनाने वाला व्यायाम है। दोनों पैरों में दो फुट का अंतर लेते हुए कंधों को आगे पीछे, जैसे कि अपनी माताएँ और बहनें दही में से छाछ बनाने की प्रक्रिया करती थी उस जमाने में, तो उसी तरह का ये व्यायाम है। शुरू करेंगे, कंधों को आगे पीछे गतिपूर्वक। हाँ, जितना फोर्सफुली आगे ले जाते हैं उतना ही फोर्सफुली पीछे भी ले जाना है। अपने कंधे सशक्त और बलवान बनाने हैं तो ही हम समाज के लिए, अपने आप के लिए उपयोगी होंगे। करो जोर से, ऐसे कम से कम 20 बार करना है। विश्राम, रिलैक्स। अभी दोनों पैरों का अंतर और बढ़ाएँगे। स्थित कोणासन। राइट हाथ से लेफ्ट पैर का पंजा पकड़ना है और लेफ्ट हाथ ऊपर, और इस तरह से ऊपर की ओर देखेंगे। हाँ, इसको देखना है। इसी स्थिति में थोड़ी देर रोकना है। स्थित कोणासन और कटी सौंदर्य आसन भी कहते हैं। कटी यानी कमर, कमर को एकदम लचीला बनाने वाला। विश्राम, दोनों हाथ सीधे। अभी लेफ्ट हाथ से राइट पैर का पंजा पकड़ेंगे, राइट हाथ ऊपर, ऊपर की ओर देखेंगे। इसी स्थिति में थोड़ी देर रुकना है। कमर को एकदम लचीला बनाने वाला स्थित कोणासन। अभी गतिपूर्वक करेंगे, शुरू करेंगे। एक, दो, फास्ट, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस। विश्राम, रिलैक्स। ये बैठ के कुछ आसन थे। अभी फिर से हम करेंगे प्राणायाम। एक आसन में बैठ सकते हैं, सुखासन, सिद्धासन या जो भी पद्मासन में। एक जन पद्मासन में, हाँ, इसमें भी जो बैठ सकते हैं वो, नहीं तो जैसे अपन सीधा सीधी हम ज्यादा देर बैठ सकते हैं उसमें बैठ के करना है, वो यथोक्ति नहीं करनी है। अनुलोम विलोम प्राणायाम पूरी तरह से अपने नाड़ी शोधन प्राणायाम भी कहते हैं। इसमें अपने शरीर के जितनी भी नस नाड़ियाँ है उसको शुद्ध करने वाला, समझो नड़ी अपने नस नाड़ियों के अंदर खून बहना कम हो जाता है, सर्कुलेटरी सिस्टम कहते हैं, वो अगर कम हो जाता है तो अपने शारीरिक व्याधियाँ शुरू हो जाती है। तो सर्कुलेटरी सिस्टम अच्छी रखनी है तो अनुलोम विलोम प्राणायाम करना खूब जरूरी है। तो शुरू करेंगे, राइट नासिका को बंद करके लेफ्ट नासिका से सांस लेना है, लंबा गहरा सांस लेना है, लंबा गहरा राइट नोस्ट्रल से सांस छोड़ना है। जितना समय लेने में लगाना है उतना ही समय छोड़ने में भी लगाना है। लेने की और छोड़ने की प्रक्रिया समांतर रखेंगे, कहीं पर भी रुकना नहीं है। लेफ्ट से लिया, राइट से छोड़ा, राइट से लिया, लेफ्ट से छोड़ा, निरंतर करते रहेंगे।
और ये पूरी साइकिल समाप्त होने के बाद ही रुकना है। जितना समय हम हमारी स्ट्रक्चर कर रही है पूरी तरह से उस पर पूरा हाथ अपना सीधा होने से उससे ज़्यादा फायदा मिलता है। हाँ, इस तरह से रखना है तो इससे अवश्य ज़्यादा फायदा मिलेगा, क्योंकि अपना लंग्स एक्सपांड होता है। अनुलोम विलोम प्राणायाम इच्छा न होने के बावजूद भी करने को कहा गया है, क्योंकि आलस्य आता है, नींद आ जाती है। अपने सर्कुलेटरी सिस्टम बहत्तर हजार, बहत्तर करोड़, दस लाख, दो, दो, दो सौ एक नस नाड़ियों को शुद्ध करने वाला ये प्राणायाम है। कफ, पित्त और वायु को बैलेंस करने वाला ये प्राणायाम इच्छा न होने के बावजूद भी करना है। अनुलोम विलोम प्राणायाम दिखने में तो बड़ा सरल और सादा है, लेकिन इसके फायदे असामान्य हैं। असाध्य रोगों में इसको एक एक घंटा करवाते हैं। कपालभाति तो नहीं हो सकता है, शक्ति ज़्यादा लगती है, लेकिन अनुलोम विलोम प्राणायाम से अपनी सर्कुलेटरी सिस्टम बहुत स्ट्रांग हो जाती है। ब्लड सर्कुलेशन अच्छा हो गया तो अपने सब बीमारी की जड़ खत्म हो जाती है। लंबा गहरा लेना है, धीरे धीरे तीन सेकंड लेना, तीन सेकंड छोड़ना, ऐसे करते करते अपने आप को अपडेट करना है। पांच सेकंड तक पहुंचना है, सात सेकंड तक पहुंचना है, दस सेकंड तक पहुंचना है। दस सेकंड तक लिया, दस सेकंड तक छोड़ा। हमें समाधान ही नहीं होना है। कोई कोई बोला अभी मुझे तो सब कुछ आ गया, नहीं, ये ज्ञान इतना विशाल है, अपने आप को हमेशा अपडेट करते रहो। कभी भी रुकना है तो लेफ्ट नासिका से सांस छोड़ने के बाद ही रुकना है। लेफ्ट नासिका से सांस छोड़ने के बाद रुक जाएंगे, विश्राम, रिलैक्स। बीच में नहीं रुकना है, क्योंकि एक पूरी साइकिल कंप्लीट होती है, भले देर लगे। अभी करेंगे सूक्ष्म व्यायाम, अपने कंधों को सशक्त और बलवान बनाने के लिए। जो कोई भी कंप्यूटर ज्यादा चला, माउस ज्यादा चलाता है ना, तो उसके कंधे, रिस्ट, मनगट, अपनी कलाई ज्यादा अकड़ जाती है, तो उसके लिए थोड़े सूक्ष्म व्यायाम बताता हूं। अपने कंधों को गोलाकार घुमाते हैं, आगे, पीछे, ऊपर, नीचे, ऐसे सांसों के साथ करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पांच। यही क्रिया विरुद्ध बाजू। एक, दो, तीन, चार, पांच। विश्राम। इससे क्या होगा? फ्रोजन शोल्डर कभी नहीं होगा। जो किसी को भी टू व्हीलर ज्यादा चलाता है, ज्यादा झटके लगते हैं और ज्यादा कंप्यूटर पे बैठता है, उसको ये सूक्ष्म व्यायाम जो आज मैं बता रहा हूं वो रोज करने हैं और दिन में तीन चार बार करने हैं। अभी दोनों हाथों की उठा के कंधों पे रखेंगे, दोनों कोनियां मिला लेते हैं। पूरी तरह से ऊपर जाते वक्त सांस लेना है, जाने दो ऊपर, नीचे आते वक्त सांस छोड़ना है। कोलिया कोनिया दोनों मिला लो। एक, सांस लेते वक्त ऊपर, दो, पूरा स्ट्रेचिंग होना चाहिए, तीन, चार और ये पांच। विश्राम। क्लॉकवाइज किया, अभी एंटी क्लॉक विरुद्ध बाजू शुरू करेंगे। एक, दो, तीन, सांसों के साथ, चार और ये पांच। रिलैक्स। अभी दोनों हाथों को कंधों के समांतर खोल देते हैं। हम्म, सांस छोड़ते वक्त कंधों पे, सांस छोड़ते वक्त फिर से बाहर। एक, दो, तीन, चार, पांच। अभी दोनों हाथों को सामने की ओर ले लेते हैं, यही क्रिया करेंगे कंधों पे। एक, दो, तीन, चार, पांच। अभी कोनिया एकदम सीधी रखेंगे, दोनों हाथ कलाई या सामने की ओर, हम्म। खाली कोनियों को नीचे ऊपर नीचे करेंगे। शुरू करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस। अभी यही कोनिया सीधी रखते हुए पंजे को अंदर बाहर। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस। अभी दोनों हाथों की उंगलियों का व्यायाम करते हैं। पूरी तरह से जितने भी अपने जॉइंट्स है उंगलियों के वो मोड़ने चाहिए। सांसों के साथ करेंगे। सांस लेते वक्त उंगलियां मोड़नी है। एक, सांस छोड़ते वक्त विश्राम। दो, तीन, चार, पांच। अभी मुट्ठी बना लेनी है, अंगूठा दबाते हुए मुट्ठी बना लो, कोनिया बिल्कुल नहीं मोड़नी है, सिर्फ अपने रिस्ट को गोलाकार घुमाते हैं। शुरू करेंगे। एक, सांसों के साथ, दो, गोलाकार घुमाओ, तीन, घुमाते रहो, चार, पांच। यही क्रिया विरुद्ध बाजू, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। एक, दो, तीन, चार, पांच। विश्राम, रिलैक्स। ये करते वक्त अपने कंधों में तनाव आ जाता है, तो दो बार क्लॉकवाइज कंधों को घुमा लो, दो बार एंटी क्लॉकवाइज। विश्राम। अभी कुछ खड़े होके कुछ आसन करते हैं, तो हमारे इंस्ट्रक्टर खड़े हो जाएंगे। पूरी तरह से अपने बॉडी को स्ट्रेचिंग रखना और स्ट्रक्चरल बैलेंस भी बहुत जरूरी है। प्राणायाम से अपने आंतरिक अवयवों को सशक्त करने के बाद हमें अपने बॉडी का भी, अपना शरीर अपने नियंत्रण में होना जरूरी है। नियंत्रण में नहीं होगा तो कोई फायदा नहीं है। तो इसके लिए कंसंट्रेशन का भी व्यायाम है और स्ट्रेचिंग का भी व्यायाम है। तो शुरू करते हैं ऊर्ध्व ताड़ासन। पार्श्व भागों से दोनों हाथों को बाजू से ऊपर लेते हुए दोनों हाथ ऊपर लेने हैं, एक दूसरे को लॉक करते हैं और अपने सर पे रखेंगे। पैर को उठाते वक्त अपने हाथों के तलवे आकाश की तरफ जाएंगे। शुरू करते हैं, उठाओ, पूरी तरह से पंजे के ऊपर खड़ा रहना है और अपने शरीर को पूरी तरह से बैलेंस भी रखना है। इसी तरह से स्ट्रक्चरल बैलेंस होना जरूरी है। कोई भी एक दृष्टि की ओर, बिंदु की ओर अपनी दृष्टि स्थिर रखोगे तो ज्यादा देर रुक पाओगे। धीरे से विश्राम, रिलैक्स। यही क्रिया और एक बार करते हैं। दो, पंजे पे खड़े रहना है, हाथों के तलवे आकाश की तरफ और पूरी तरह से बॉडी को स्ट्रेच करके रखो और अपनी दृष्टि एक बिंदु की तरफ स्थिर रखो तो ज्यादा देर रुक पाओगे। कंसंट्रेशन का भी व्यायाम। धीरे से विश्राम, रिलैक्स। अभी करते हैं, दोनों हाथों को विश्राम करेंगे। अभी दोनों पैरों में अंतर ले लेना है, दो से ढाई फुट का। आणखीन जास्त। हम्म। दोनों हाथों को त्रियक ताड़ासन करते हैं, लॉक करते हैं, सर के ऊपर रखेंगे। दोनों हाथ एकदम ऊपर, हाथ की कोनियां एकदम सीधी, आगे से झुकते हुए पूरे शरीर को, इसमें गलत कैसे करते हैं वो भी थोड़ा बता देता हूं। पूरे झुक बघू, ऐसे गलत, ऐसे नहीं झुकना है, अपने को झुकना है, साइड से झुकना है। तो अभी सही तरीके से करके दिखाते हैं हमारे इंस्ट्रक्टर। पूरी तरह से राइट साइड झुकेंगे, कोनिया सीधी, कमर के साइड में, इसमें पूरे तरह से पूरे कमर में खिंचाव आने दोना देना है और इधर का जो फैट्स बढ़ता है वो कम हो जाती है। इसी स्थिति में कोनिया सीधी है, पूरी तरह से स्ट्रेच होता है बॉडी। सांस लेते वक्त धीरे से विश्राम, रिलैक्स। यही क्रिया विरुद्ध बाजू करेंगे। सांस लेते वक्त झुकेंगे, दोनों हाथ ऊपर, पूरी तरह से एकदम साइड से झुकना है, आगे की ओर नहीं। धीरे से विश्राम, रिलैक्स। और एक एक बार करना है यही क्रिया। दोनों हाथ ऊपर, कोनिया सीधी, राइट साइड झुको धीरे से, बिल्कुल झटका नहीं लगाना है और इसी स्थिति में थोड़ी देर रुकना है। जिनको यहां एक्सेस फैट बढ़ गया है उसे ज्यादा रोज करना है। धीरे से विश्राम। विरुद्ध बाजू, हाथ ऊपर, दो, धीरे से विश्राम, रिलैक्स। विश्राम करेंगे, दोनों पैर मिला लो। अभी करते हैं वृक्षासन। वृक्षासन के अंदर हर किसी से होता नहीं है, तो खाली सामने की ओर छाती के पास भी प्रणाम आसन करके रुक सकते हो। एक बार करूं देखो प्रणाम आसन, हाँ, हम्म। इतना भी करके रुक सकते हो और पूरे, हाँ ठीक है, इतना भी करके रुक सकते हो इस तरह से। हाँ, ये जरा, और इस तरह से पूरा वृक्षासन हो गया। तो मेरे इंस्ट्रक्टर करके दिखाएंगे। सावधानी रखनी है, निरंतर का अभ्यास से ही ये सब कठिन आसन होने वाले हैं। शुरू करते हैं। लेफ्ट पैर पे खड़े रहेंगे, राइट पैर को उठा के लेफ्ट जंका, लेफ्ट पैर की जंगा के पास टीका देना है। मैं करके दिखा देता हूं। दोनों हाथों को धीरे से ऊपर लेते हुए अपनी दृष्टि कोई भी एक बिंदु की तरफ स्थिर रखनी है, तो ज्यादा देर रुक पाओगे। कंसंट्रेशन का भी व्यायाम है ये। इस तरह से पूरे शरीर को स्थिर अपने नियंत्रण में होना जरूरी है। धीरे से पार्श्व भागों से दोनों हाथ धीरे धीरे नीचे लाना है। पैर को भी धीरे से, कोई गाई गड़बड़ नहीं करनी है। यही क्रिया भी विरुद्ध बाजू करते हैं। राइट पैर पे खड़ा रहना है, लेफ्ट पैर को उठा लेते हैं, राइट पैर की जंगा के पास टिका देना है। दोनों हाथों को धीरे से पूरे शरीर को बैलेंस में खड़ा रखना है। अपनी दृष्टि कोई एक बिंदु के पास स्थिर रखेंगे तो अच्छी तरह हो पाएगा। धीरे से विश्राम, रिलैक्स। और एक एक बार करते हैं। लेफ्ट पैर पे खड़ा रहेंगे, राइट पैर को उठा के लेफ्ट पैर की जंघा के पास टिका देना है। दोनों हाथों को ऊपर की ओर, पूरा स्ट्रक्चरल बैलेंस, पूरा शरीर अपने नियंत्रण में। धीरे से विश्राम। विरुद्ध बाजू, राइट पैर पे खड़ा रहना, लेफ्ट पैर को उठा के राइट पैर की जंघा के पास दोनों हाथ ऊपर, प्रणाम आसन, प्रणाम करके दोनों हाथ स्थिर रखेंगे। धीरे से विश्राम, रिलैक्स। अभी करेंगे, बैठ के कुछ आसन करते हैं, रिलैक्स। सो के आसन करने हैं, सीधे लेट के। एक जन ऐसा, तू अशी झोप, हम्म, तू असं सरळ, डोकं इथे, हम्म। पूरी तरह से अभी कुछ अपने पैर को, मांसपेशियों को मजबूत बनाने का सीधे लेटते हुए कुछ आसन करेंगे। एक पाद उत्तान पादासन। लेफ्ट पैर को जमीन से ज्यादा ऊपर नहीं, आठ या दस इंच ऊपर उठाते हैं थर्टी डिग्री में, एक, और पंजे को पूरी तरह से खींचा हुआ, तना हुआ। उसी वक्त पैर के कोने पे अपने पिंडी, घुटना, जंगा पूरी तरह से खींचा हुआ स्ट्रेच करके रखना है, ढीला ढाला नहीं छोड़ना है। जो पैर जमीन पे उसको भी स्ट्रेच करके रखना है, उसे भी ढीला नहीं छोड़ना है। ढीला कामकाज कुछ नहीं करना है। धीरे से विश्राम, रिलैक्स। नीचे लाते वक्त भी बिल्कुल झटके से नीचे नहीं लाना है। यही क्रिया अभी विरुद्ध बाजू, पैर को उठाना है थर्टी डिग्री तक, आठ या दस इंच ऊपर, ज्यादा ऊपर उठाना नहीं है। पूरी तरह से स्ट्रेच करके रखो। उसी वक्त पिंडी, घुटना, जंगा पूरा खींचा हुआ आने देना चाहिए। धीरे से विश्राम, रिलैक्स। और एक एक बार करेंगे। दो, पंजा, पिंडी, घुटना, जंगा पूरी स्ट्रेच कर की हुई, खिंचाव करके रखना है। पैर की मांसपेशियों को मजबूत बनाना है। धीरे से विश्राम। विरुद्ध बाजू, दो, ज्यादा ऊपर नहीं उठाना है, थर्टी डिग्री में। ज्यादा ऊपर उठाने से फायदा कम मिलेगा। स्ट्रेचिंग करके रखो, धीरे से विश्राम, रिलैक्स कर लेना है। दोनों पैर को थोड़ा हिला लो, क्योंकि ज्यादा खिंचा हुआ जाता है तो थोड़ा हिला लेना है। हम्म। अभी करेंगे द्विपाद सलभासन, द्विपाद उत्तान पादासन। दोनों पैर मिला लेने हैं। जिनको ये थाम दे, कमर में ज्यादा दर्द है वो एक पैर से ही करे। 80% कमर दर्द है तो उन्हें एक एक पैर से ही करना है। जिनको कमर में दर्द नहीं है और मजबूताई पैर की ज़्यादा अच्छी है तो उन्हें दोनों पैर से करना है। द्विपाद उत्तान पादासन, दोनों पैरों को उठाएंगे पूरी तरह से, इसमें घुटने मोड़ने नहीं, दोनों पंजे स्ट्रेच किए हुए, पिंडिया, घुटने, जंगे, पैर की मांसपेशियों को मजबूत बनाने वाला आसन उत्तान पादासन। धीरे से विश्राम, रिलैक्स। यही क्रिया और एक बार करते हैं। दो, उठाओ थर्टी डिग्री में, ज्यादा ऊपर भी उठाने से फायदा कम मिलता है। पूरा स्ट्रेचिंग करके रखो, पैर के पंजे स्ट्रेच, पिंडिया घुटने पे खिंचाव आने दो। धीरे से विश्राम, रिलैक्स। दोनों पैरों को थोड़ा मूवमेंट दे दो, विश्राम। अभी करेंगे एक पाद अर्धहलासन। राइट पैर को उठा के 90 डिग्री, डिग्री तक लाना है। एक, घुटना बिल्कुल मोड़ना नहीं है। जिस तरह से एक बार 90 डिग्री में नहीं आएगा तो चलेगा, इस तरह से पूरा घुटना सीधा रहना चाहिए और पंजा तना हुआ आकाश की ओर ऊपर, हाँ, वर्ती, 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 स्ट्रेच, हाँ, पंजा आकाश की ओर। उसी स्थिति में थोड़ी देर रुकेंगे, धीरे से विश्राम, रिलैक्स। झटके से नीचे पैर को नहीं लाना है। यही क्रिया विरुद्ध बाजू, पूरी तरह से पंजा तना हुआ, घुटना सीधा, उसी स्थिति में थोड़ी देर रुकना है। पैर को पूरी तरह से 90 डिग्री तक ले आना है, धीरे से विश्राम, रिलैक्स। अभी यही क्रिया को गतिपूर्वक करना है। एक बार लेफ्ट, एक बार राइट, गतिपूर्वक करेंगे। शुरू करते हैं। Left, right, fast, left, right, left, right, left, right, विश्राम, रिलैक्स। अभी द्विपाद अर्धहलासन, दोनों पैरों को एक साथ में उठाना है और 90 डिग्री तक लाना है। शुरू करेंगे, धीरे से दोनों पैरों को उठाएंगे, घुटने सीधे, पंजे तने हुए, आकाश, हाँ, पंजे तने हुए, वेरी गुड। इस तरह से थोड़ी देर रुकना है, धीरे से विश्राम, बिल्कुल झटका ना लगाते हुए सावधानी पूर्वक विश्राम। जिस किसी को भी पेट की चर्बी कम करनी है तो इसे गतिपूर्वक करना है। तो पांच बार ये मेरे इंस्ट्रक्टर करके दिखाएंगे। शुरू करते हैं गतिपूर्वक पांच बार। एक, फास्ट, दो, तीन, चार, पांच। इसमें अपने जो एक्सेस फैट कम पे पेट पे ज़्यादा बढ़ जाता है तो उनको दस, बीस, पच्चीस, दस दस के दस सेट भी मारोगे तो पेट अपना एकदम जो कड़क हो गया है वो लचीला हो जाएगा। अभी करते हैं नौकासन। दोनों हाथ और दोनों पैर एक साथ में उठाएंगे और अपने सीट के ऊपर पूरा बैलेंस करेंगे। नौकासन करेंगे। एक, पूरा हाथ की कोनियां सीधी, पेट के घुटने सीधे, पूरा स्ट्रेचिंग करके इसी स्थिति में थोड़ी देर रुकना है। धीरे से, बिल्कुल झटके से नीचे नहीं जाना है, सावधानी पूर्वक रिलैक्स। और एक बार करेंगे, दूसरी बार, दो। इसी स्थिति में थोड़ी देर रुकना है। मेरुदंड अपना सशक्त और बलवान बनता है। धीरे से विश्राम, रिलैक्स। अभी पूरे शरीर को कमर में से थोड़ा हिला लो, दाएं बाएं। अभी करेंगे सेतुबंध आसन। दोनों पैरों को मिला लेने हैं, अपनी जंगा के पास, सीट के पास लाके रखने हैं। दोनों हाथ अपने दोनों हाथों से पैर के कोने को पकड़ना है और बीच में से अपने पेट और छाती को उठाना है और अपने कंधों के ऊपर और पैर के पंजों के ऊपर पूरे शरीर का बैलेंस है। उठाएंगे एक, पूरी तरह से, इस तरह से पूरी अपने शरीर की आकृति जो है एक ब्रिज के जैसी, सेतु। धीरे से विश्राम, रिलैक्स। यही क्रिया और एक बार करते हैं। दो, पूरी तरह से उठाओ बीच में से। स्पाइनल, अपने सर्वाइकल प्रॉब्लम जिसको है उसे रोज करना है। धीरे से, बिल्कुल झटका ना लगाते हुए विश्राम, रिलैक्स। दोनों पैर अभी सीधे कर लेने हैं। और जिस किसी को भी ज़्यादा श्रम लग गया है तो इसमें शवासन में भी थोड़ी देर दो सेक, दो मिनट या तीन मिनट आराम कर लेना चाहिए। तो हम अभी पूरी तरह से, समय की अवधि अपने पास कम है तो नहीं करते हैं, उठकर बैठ जाना है।
एक मिनट, एक मिनट, तिथंच हुआ। हम कभी भी सोने के बाद उठते हैं तो किस तरह से उठना है? लेफ्ट हाथ को ऊपर ले लेते हैं, लेफ्ट हाथ ऊपर, लेफ्ट साइड ही झुकेंगे, दोनों पैरों को फोल्ड करते हुए, और कमर को बिल्कुल झटका न लगाते हुए इस तरह से उठना है अपने। कमर जो है हमारी शरीर का पिलर है, मेरुदंड अपना अच्छा रहेगा तो 100 साल तक हम कमर का कोई भी प्रॉब्लम होगा नहीं। अभी हम करेंगे ध्यानात्मक प्राणायाम, भ्रामरी प्राणायाम करेंगे। इस सेशन को हम समाप्ति की ओर ले जाते हैं। तीन उंगलियों को, पहली दो उंगलियां दोनों हाथों की कपाल पे लेते हैं, रखते हैं। तीन उंगलियां आंखों पर धीरे से रखनी है, बिल्कुल दबाना नहीं है। और अंगूठे से दबाकर कान बंद करेंगे, होठ बंद करके ओंकार का उच्चारण करते हो तो अपनी जो जीभ है वो ऊपर की ओर चिटका देनी है और भ्रमर के जैसा गुंजन करना है। जब भी हम पूरा होठ बंद करके ओंकार का उच्चारण करते हैं तो भ्रमर जैसा गुंजन होगा। शुरू करते हैं, तीन बार ओंकार का उच्चारण करेंगे। शुरू करते हैं भ्रामरी प्राणायाम। शुरू करेंगे। ओ करा, पूरा कंसंट्रेशन बढ़ाने वाला। जब हम भ्रामरी प्राणायाम करते हैं तो हमारा दिमाग एक्टिव हो जाता है। जब हम ज़्यादा, हम शहरों में रहते हैं, हमारा दिमाग का इस्तेमाल ज़्यादा होता है, भौतिक सुख बढ़ गया है तो हमारा दिमाग का इस्तेमाल भी ज़्यादा होने लगा है। देख रहे हैं हम डिप्रेशन में लोग जा रहे हैं, तो हमें पूरी तरह से दिमाग को स्थिर करने के लिए भ्रामरी प्राणायाम अवश्य करना है। दोनों हाथ ध्यान मुद्रा में अपने घुटनों पे रखना है। उद्गीत प्राणायाम करेंगे, ओमकार का उच्चारण करना है तीन बार। शुरू करते हैं। ओ।
मौन। प्रणव ध्यान, आँखें बंदी रखेंगे, दोनों हाथ ध्यान मुद्रा में। इतना सूक्ष्म श्वास लेना है, कागज का टुकड़ा भी नाक को स्पर्श करे तो बिल्कुल हिलना नहीं चाहिए। उतना ही सूक्ष्म श्वास लेना है, उतना ही सूक्ष्म श्वास छोड़ना है। पूरी तरह से अपने नियंत्रण में अपना श्वास, मन निर्विचार, निर्विकार, एकाग्रत, ईश्वर की प्रार्थना, आराधना, धारणा, ध्यान, समाधि युक्त पूरे शरीर के भीतर एकाग्रता, प्रसन्नता, निरंतरता और संयमता पूर्वक जीवन जीने का ज्ञान हमें प्राप्त हो चुका है। दुख में सुख में कभी विचलित न हो। हम अभी शहर में रहते हैं तो हमारे दिमाग में न आने वाले विचार कर्मयोग करते करते हमें बहुत डिप्रेशन में चले जाते हैं। तो भ्रामरी प्राणायाम करने के बाद ध्यान में अवश्य बैठना है। अपने ब्रेन के अंदर बेटा एंडोर्फिन, इनकैफीन, डोपामिन, जो हैप्पी हार्मोन्स के बढ़ाने वाले अपने केमिकल से उसकी मात्रा कम हो जाती है। तो भ्रामरी प्रणव ध्यान करने से उसको पूरी तरह से बैलेंस में रख ला सकते हैं। इस तरह से सुंदर संकल्पना मन में आने देनी है। दोनों हाथों को ऊपर लेते हुए आपस में रगड़ेंगे, उष्णता निर्माण करनी है। निर्माण हुई उष्णता सर्वप्रथम अपने आँखों पर रखना है। आँखों को खोल बंद करके पूरे चेहरे के ऊपर अपने हाथों को घुमा लेना है। सिंह गर्जना के लिए वज्रासन में बैठ जाना है। आँखें बड़ी, जीभ बाहर निकालते हुए दो बार करते हैं सिंह गर्जना। शुरू करते हैं। गले में तनाव आया है, दो बार, एक बार राइट हाथ, एक बार लेफ्ट हाथ गले पे सहला लेना है। अबे प्रेशर पॉइंट, ताली का वादन तीन तीन बार करेंगे, एक दो एक दो तीन। शुरू करते हैं।
खुले दिल से हास्यासन करेंगे दो बार। शुरू करते हैं। ये ये इसी तरह हंसते रहना है, औरों को भी हंसाना है और प्रसन्न रहना है। शुरू करेंगे शांति पाठ। ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ देवशान्तिः, अंतरिक्ष शान्तिः, पृथिवी शान्तिः, आपः शान्तिः, औषधय शान्तिः, वनस्पतय शान्तिः, विश्वदेवाः शान्तिः, ब्रह्म शान्तिः, सर्वशान्तिः, शान्तिरेव शान्तिः, श्यामा शान्तिरेधि। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। ॐ धरती माता को वंदन, माता पिता को वंदन, गुरुदेव को वंदन।